जय हिंद दोस्तों, Career Action Center में आपका स्वागत है। तो आज का हम इस वीडियो में साइंस का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाए जो कि 2024 में आने की संभावना है। तो चलिए हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। यदि आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए आपका पहला क्वेश्चन है, किस प्रकार के श्वसन से अधिक ऊर्जा मुक्त होती है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि Y V A, option number A is correct होगा, वाई वी ए। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। जीवन की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, जीवन की एक महत्वपूर्ण विशेषता है जो कि वृद्धि, option number B, option number B होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। ग्लाइकोलाइसिस होता है, ग्लाइकोलाइसिस होता है, क्या होता है ग्लाइकोलाइसिस, क्या होता है बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कोशिका द्रव्य में, कोशिका द्रव्य में, ऑप्शन नंबर बी कोशिका द्रव्य में। ठीक है, अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर चार है कि कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है, बताइए आप लोग, कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है। तो आप लोग बोलिएगा lipase, option number D, option number D होगा लाइपेज। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग कि मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि अनुमस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, option number B, option number B is correct होगा। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। किस पौधे में रंध्र अनुपस्थित रहते हैं, रंध्र अनुपस्थित रहते हैं बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कनेर में, option number D, option number D होगा कनेर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। रक्त में ऑक्सीजन का वाहक है, रक्त में ऑक्सीजन का वाहक है, तो आपका आंसर होगा haemoglobin, option number C haemoglobin. चलिए आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि रक्त लाल क्यों होता है, रक्त लाल क्यों होता है, ये बात आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि बीज विकसित होता है, बीज विकसित होता है बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि बीजांड से, option number D, option number D होगा। ठीक है, ग्रहणी भाग है, ग्रहणी भाग है, कौन सा होगा आपका आंसर? तो आप लोग बोलिएगा कि छोटी आंत में, छोटी आंत का, सॉरी ऑप्शन नंबर बी छोटी आंत का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत होता है, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत होता है, तो आप लोग बोलिएगा सूर्य प्रकाश, ऑप्शन नंबर बी सूर्य प्रकाश। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग है, निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग है, तो आप लोग बोलिएगा कि सुजाक और एड्रस, सुजाक और address, option number B, option number D.
बी भी सही है और सी भी सही है। तो देखिए बी और सी दोनों, तो आपका आंसर डी इज करेक्ट होगा, ठीक है, डी इज करेक्ट होगा। अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, और यदि हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर बारह है कि मानव का उद्भव स्थान है, मानव का उद्भव स्थान है, तो मानव का उद्भव स्थान है जो अफ्रीका है, option number C, option number C होगा अफ्रीका, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मानव गुद्दे का आकार होता है, मानव गुद्दे का आकार होता है, तो आप लोग बोलिएगा कि सेम बीज के आकार, सेम बीज के आकार, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, तालाब किस प्रकार की पारिस्थितिक तंत्र है? बताइए आप लोग, तालाब किस प्रकार की पारिस्थितिक तंत्र है? तो आप लोग बोलिएगा कि प्राकृतिक है, प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में उत्पादित प्रतिवर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति है, बताइए आप लोग आवृत्ति है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग बोलिएगा पचास हर्ट्ज, पचास हर्ट्ज, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन है, सेप्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? सेप्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बोलिएगा प्रिज्म का, ऑप्शन नंबर सी प्रिज्म का होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, विद्युत हीटर की तार की कुंडली बनी होती है, विद्युत हीटर की तार की कुंडली बनी होती है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि ऑप्शन नंबर डी होगा, नाइक्रोम की, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन है, <coughs> सॉरी, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, तो आप लोग बोलिएगा कि कोयला, option number A, option number A होगा, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किसी चालक तार से प्रवाहित विद्युत धारा में गतिशील कण होता है, गतिशील कण होता है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग बोलिएगा electron, option number C electron, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, वोल्ट, वोल्ट बराबर होता है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो वोल्ट बराबर होता है, तो वोल्ट बराबर जो होता है जे बटा सी, जे बटा सी जूल प्रति कूलॉम, ठीक है। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, फोटोग्राफी कैमरा अभिदृश्यक होता है, फोटोग्राफी कैमरा अधि-, अभिदृश्यक होता है, तो आप लोग बोलिएगा कि उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर सी उत्तल लेंस, ठीक है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, विद्युत आवेश के प्रवाह दर को कहते हैं, विद्युत आवेश के प्रवाह दर को कहते हैं, तो आप लोग बोलिएगा कि विद्युत धारा, ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। अगला तेईस नंबर क्वेश्चन है, जिंक ब्लेड निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपका आंसर होगा कि जेडएन, आपका आंसर होगा जेडएन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, ओजोन की, जो ओजोन का आणविक सूत्र है, ओजोन का आणविक सूत्र है, तो आप लोग बोलिएगा ये आप लोग को पता होगा O three, option number B O three होगा, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग कि पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का निरूपित करता है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सभी क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग बोलिएगा कि तेरह। जैसे कि जो होता है तेरह, आपका आंसर सी इज करेक्ट होगा, ठीक है, सी इज करेक्ट होगा। जैसे सात से जो ज्यादा रहता है वो होता है क्षारीय, और जो सात, सात के बराबर रहता है वो होता है उदासीन, और ये इधर होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। जल के अणु, जल के अणु, एक अणु में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन परमाणुओं का संख्या का अनुपात होता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि ऑप्शन नंबर बी होगा, दो अनुपात एक। चलिए अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच मान क्या होगा? अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच मान क्या होगा? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बोलिएगा कि सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ, पदार्थ है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि हीरा, हीरा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, सिल्वर आयोडाइड का रंग कैसा होता है? सिल्वर आयोडाइड का रंग कैसा होता है? तो सिल्वर आयोडाइड का रंग होता है पीला, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया, श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? तो आप लोग बोलिएगा ऊष्माक्षेपी, ऑप्शन नंबर बी ऊष्माक्षेपी होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। जल में घुलनशील भस्म कहलाता है, जल में घुलनशील भस्म कहलाता है जो कि क्षार होता है, ऑप्शन नंबर बी होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से में किस तत्व में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या सबसे अधिक होती है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि ऑप्शन नंबर बी होगा, option number B A I, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बोलेगा plaster of Paris, plaster of Paris, ठीक है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान होता है तो उसका मान होता है दस पॉइंट पाँच, दस पॉइंट पाँच, ठीक है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। सल्फर के संयोजी सेल में इलेक-, इलेक्ट्रो की संख्या होती है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा छह, option number D, option number D होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, निम्नलिखित तत्वों में किसकी आयन, आयनन ऊर्जा अधिकतम होती है, बताइए आप लोग। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बोलिएगा कि सी एल, सी एल, ठीक है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, आवर्त सारणी के प्रथम आव-, प्रथम आवर्तों में तत्वों की संख्या है, आवर्तों में तत्वों की संख्या है जो कि है दो, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, द्वितीय आवर्त में तत्वों के कौन सॉरी तत्वों के लिए कौन सा सेल वहतम सेल है, बताइए आप लोग। तो आपका आंसर होगा कि N shell, option number D. चलिए अगला कोई उनचालीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी तत्व में दो सेल है और दोनों ही इलेक्ट्रॉन से पूर्णता भरे हुए हैं, वह तत्व है, तो वह तत्व जो होगा नी, नी यो उन होगा, नी ओ उन होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए।
निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील हाइलोजन है? बताइए आप लोग। निम्नलिखित अधिक क्रिया, क्रियाशील हाइलोजन है, तो आप लोग बोलिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते, पौधे के उत्सर्जी पदार्थ में निम्न में से कौन है? निम्न में से कौन है बताइए आप लोग। तो आपका आंसर होगा रेजिन, गोंद, टैनिन, इनमें से सभी। तो आप लोग बोलिएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, इनमें सभी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, और यदि हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आपका क्वेश्चन अगला है कि निम्न में से कौन हेट्रोक्राइन ग्रंथि है? हेट्रोक्राइन ग्रंथि, ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बोलिएगा वृषण, ऑप्शन नंबर सी। चलिए तैतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन पुरुष हार्मोन है? निम्नलिखित में कौन पुरुष हार्मोन है? तो पुरुष हार्मोन जो है टेस्ट्रोन है, टेस्ट्रोन है, ठीक है, option number C, option number C होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है चौवालीस नंबर क्वेश्चन, किण्वन क्रिया पाई जाती है? किण्वन क्रिया पाई जाती है, तो किण्वन क्रिया क्रिया पाई जाती है जो कि है आपका आंसर ईस्ट में, ऑप्शन नंबर बी ईस्ट में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, मस्तिष्क उत्तरदायी है, मस्तिष्क उत्तरदायी है, तो मस्तिष्क जो उत्तरदायी है शारीरिक संतुलन के लिए, हृदय संपादन के लिए, सोचने के लिए, तो ऑप्शन नंबर डी होगा, इनमें सभी। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग को, प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है जो होता है दिन में, प्रकाश संश्लेषण होता है दिन में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है, शरीर में भोजन का पाचन, पच सॉरी पचना किस प्रकार की अभिक्रिया? ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग बोलिएगा उपचयन, ऑप्शन नंबर सी। चलिए एक स्त्री में कौन से लिंग गुणसूत्र मिलते हैं बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा, देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बायोलॉजी का, तो यक्स यक्स होता है, ठीक है, यक्स यक्स होता है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग कि गाढ़ कोशिका की कौन सी भित्ति मोटी होती है? गाढ़ कोशिका की कौन सी भित्ति मोटी होती है बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा भीतरी, ऑप्शन नंबर ए। वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा है, तो वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा जो है अठहत्तर परसेंटेज है, अठहत्तर परसेंटेज है, seventy eight percent, seventy eight percent. चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि ऑप्शन नंबर डी होगा, सूर्य प्रकाश, ऑप्शन नंबर डी। ओजोन के अणु में ऑक्सीजन की परमाणु संख्या होती है, ओजोन में ओजोन के अणु में ऑक्सीजन की परमाणु संख्या होती है, हम बताएं तो ओ थ्री होता है, तो आपका आंसर होगा थ्री, ठीक है।
इसमें बोल रहा है परमाणु की संख्या कितनी होती है, तो थ्री, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, पौधे में प्रकाश संश्लेषण का स्थान होता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि chloroplast, option number B chloroplast होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, लेटेक्स सामान्यतः कहाँ पाया जाता है? लेटेक्स सामान्यतः कहाँ पाया जाता है? तो आप लोग बोलिएगा कि इनमें सभी, ठीक है, पीले केनर में भी, पीपल में भी, बरगद में भी। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन है, मानव मूत्र में यूरिया की प्रतिशत मात्रा होती है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि दो परसेंटेज, यूरिया की कितना होता है, तो दो परसेंटेज, दो परसेंटेज, दो परसेंटेज, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, छप्पन नंबर क्वेश्चन, वर्ण का विकास होता है, वर्ण का यहाँ पे भ्रूण का विकास होता है, यहाँ पे टाइपिंग में मिस कर गया है, ठीक है। तो आप लोग बोलिएगा कि गर्भाशय में, ऑप्शन नंबर सी, गर्भाशय में निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि आपका आंसर होना चाहिए अवतल लेंस, ठीक है, अवतल लेंस। लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, तो लेंस का क्षमता का मात्रक होता है, वो होता है dioptre, option number B dioptre. चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, प्रकाश का चाल न्यूनतम होता है, प्रकाश का चाल न्यूनतम होता है, तो आप लोग बोलिएगा कि प्रकाश का चाल न्यूनतम होता है कांच में, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि साठ नंबर क्वेश्चन है कि लेंस की आवर्धन का एस आई मात्रक है, लेंस की आवर्धन का एस आई मात्रक क्या है, तो आप लोग बोलिएगा मात्र मात्रक विहीन है। जो लेंस होता है उसका कोई एस आई मात्रक नहीं होता, वो है मात्रक विहीन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, इकसठ नंबर क्वेश्चन, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसी प्रतीत होता है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग बोलिएगा काला, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, वो होती है ऋणात्मक, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, किसी दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, तो आप लोग बोलिएगा उत्तल, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है चौसठ नंबर क्वेश्चन, प्रकाश का प्राथमिक, प्राथमिक वर्ण है, प्राथमिक वर्ण कौन है, तो आप लोग बोलिएगा कि नीला, हरा, लाल, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है, प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है जो कि ओम प्रति मीटर, ओम मीटर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अनवीकरणीय ऊर्जा है, अनवीकरणीय ऊर्जा है तो वो होता है कि आपका कोयला से प्राप्त ऊर्जा, कोयला से प्राप्त ऊर्जा ईंधन है। बताइए आप लोग ईंधन जो है क्या है, तो आप लोग का आंसर होगा एलपीजी, सीएनजी, लकड़ी, तो आप बोलिएगा डी, ऑप्शन नंबर जो सीएनजी भी ईंधन है, एलपीजी भी ईंधन है, लकड़ी भी ईंधन, तो आपका आंसर डी होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है। जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है जो कि आपका आंसर होगा पेट्रोलियम और कोयला, option number C. Ammonia, ammonium chloride का जलीय विलयन होता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि अम्लीय, ऑप्शन नंबर ए। किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक अम्लीय होगा? तो आप लोग बोलिएगा कि one, option number A. Ethyne में कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बोलिएगा तीन। क्यूप्राइट निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? अयस्क है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा, एक मिनट, क्यूप्राइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? तो आप लोग बोलिएगा सी यू, यानी कि कॉपर। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली अधातु है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप बोलेगा ब्रोमीन, ऑप्शन नंबर सी। आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या होती है, तो आप लोग बोलिएगा सात। दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो आप लोग बोलिएगा लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस धातु को किरोसिन में डुबाकर रखते हैं? बताइए आप लोग। तो आप बोलिएगा सोडियम को, ऑप्शन नंबर बी। वह धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलते, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप बोलिएगा ए यू। चलिए अगला क्वेश्चन है, लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है? तो आप लोग बोलिएगा कि गंधीय, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन है, घरेलू गैस एलपीजी का मुख्य अवयव कौन सा है? तो आप लोग बोलिएगा ब्यूटेन, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ब्यूटेन। चलिए अगला क्वेश्चन, इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन होगा कि निम्नलिखित में कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो आप लोग बोलिएगा बायोगैस, ऑप्शन नंबर ए। तो आप लोग अस्सी में कितना सही किए हैं वो भी जरूर कमेंट कीजिएगा, और आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, और हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।